नमस्कार दोस्तों, Grandpa Garden में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको यह जानकारी देंगे कि गार्डनिंग में अपने किसी भी प्लांट्स में हम trichoderma trichoderma का किस तरह से इस्तेमाल करें। तो trichoderma एक जैविक फंगिसाइड है, ऑर्गेनिक फंगिसाइड, ऑर्गेनिक फफूंद है और यह पाउडर फार्म में तथा लिक्विड फार्म में दो तरह से आता है। दोस्तों, गार्डनिंग में बहुत कम मात्रा लगती है, वैसे यह एक किलोग्राम के पैक में आता है। तो एक बार पाउडर फार्म लीजिए या लिक्विड फार्म लीजिए, एक किलोग्राम लेके रख लीजिए तो आपका सालों चल जाएगा। दोस्तों, यह जड़ से संबंधित, मिट्टी से संबंधित जो फंगस होते हैं उनको मारता है, उनको ख़त्म करता है। वह मिट्टी में पाए जाने वाले फंगस से और जड़ में, तना में, पौधों के अन्य भाग में लगने वाले फंगस से ये हमारे पौधों को सुरक्षा कवच प्रदान करता है, उनकी सुरक्षा करता है। ये मेरे हाथ में trichoderma का पैकेट है, वन के जी का है। और दोस्तों, trichoderma harzianum two percent W P, तो ये trichoderma का पाउडर है। ये तमाम कंपनी का आता है, कुछ कहीं कहीं नाम भी आपको चेंज मिलेगा। वो trichoderma होना चाहिए। आप trichoderma खरीदिए और अपने पौधों में इस्तेमाल करिए। दोस्तों, यह एक है, फफूंद है और जो फफूंद पौधों को नुकसान पहुंचाने वाले हैं उनको मारता है, उनको ख़त्म करता है। इसका मेन काम यही है। पौधों में तमाम तरह के फंगस लगते हैं और उसमें हम लोग तमाम तरह की केमिकल दवाएं इस्तेमाल करते हैं, फिर भी हम अपने फंगस को बहुत समय के लिए ठीक नहीं कर पाते हैं। लेकिन जो trichoderma होता है तो यह हमारे पौधे के ऊपर, उसके रूट के ऊपर, उसके जड़ के ऊपर एक तरह से अपना सुरक्षा घेरा, सुरक्षा कवच लगा लेता है और ये एक बार प्रयोग करने पे काफ़ी समय तक काम करता रहता है। तो दोस्तों, अब हम आपको इसके फ़ायदे के बारे में बताएंगे कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और इसको हम किस-किस काम में उपयोग कर सकते हैं, कैसे उपयोग करना है, ये पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। तो trichoderma का प्रयोग करने से बीज का अंकुरण बहुत बढ़िया से होता है और पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छे से होती है। दोस्तों, ये trichoderma पौधे में बीज जनित रोग, अगर बीज में कोई फंगस है तो जो उससे जो रोग उत्पन्न होता है, या मिट्टी में कोई फंगस है और उससे कोई रोग उत्पन्न होता है, तो यह बीज जनित और मिट्टी जनित रोग को, फंगस को इसके प्रयोग से ये ख़त्म होता है।
दोस्तों, Trichoderma डीकम्पोजर का काम करता है और मिट्टी में उपलब्ध जो भी कार्बनिक पदार्थ होते हैं, उनको अपघटित करने में, डीकम्पोज होने में मदद करता है। तो जो भी मिट्टी में कार्बनिक पदार्थ होते हैं, वो कंपोज होकर के जड़ के माध्यम से पौधों तक पहुँचते हैं। दोस्तों, अगला फ़ायदा यह है कि जो रासायनिक फफूंदी नाशक दवाएँ आती हैं, काफ़ी महँगी होती हैं, काफ़ी खर्चीली होती हैं, ये Trichoderma काफ़ी सस्ता होता है। तो यह हमारी निर्भरता के उनके ऊपर से, रासायनिक दवा दवाओं के ऊपर से हमारी निर्भरता ख़त्म करता है। उत्पादन जो भी होता है ऑर्गेनिक तरीके से हमें शुद्ध मिलता है, उत्पादन की गुणवत्ता बढ़ती है, उत्पादन में चमक आती है और दाने मोटे होते हैं और हमें उत्पादन की अधिक मात्रा मिलती है। दोस्तों, अगला फ़ायदा यह है कि यह मिट्टी में जो मौजूद होते हैं केंचुए इत्यादि, जो कि हमारे लिए मित्र फ्रेंड फंगस होते हैं, इस तरह के और भी जीव मौजूद होते हैं जो मिट्टी में रहते हैं और हमारी मिट्टी को भुरभुरी बनाते हैं, हमें कई तरह से फ़ायदा पहुंचाते हैं। तो ऐसे जीवाणुओं के ऊपर, केंचुओं के ऊपर यह Trichoderma कोई बुरा प्रभाव नहीं डालता है और यह वातावरण के लिए पूर्ण रूप से हंड्रेड परसेंट सुरक्षित है, यह कोई वातावरण में प्रदूषण नहीं फैलाता है। दोस्तों, भारत सरकार की राष्ट्रीय संस्था national certification of organic farming की तरफ से जैविक खेती में इस्तेमाल करने के लिए Trichoderma को कानूनी तौर से प्रमाण पत्र मिला हुआ है। इसे आप जो है अपने खेतों में प्रयोग कर सकते हैं। यह पौधों की रोग प्रतिरोधक क्षमता को, इनकी इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है और जिसकी वजह से हमारे पौधे स्वस्थ और हरे भरे रहते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से ये सब हमने फ़ायदे के बारे में बताया। अब हम आपको बताएंगे कि इनको Trichoderma को किस तरह से इस्तेमाल करना है और इसकी हम कितनी मात्रा का इस्तेमाल करते हैं। तो Trichoderma का जो हम इस्तेमाल करते हैं अपनी गार्डनिंग में या कृषि में, आप दोनों जगह इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो सबसे पहला काम है बीज शोधन का। कोई भी अगर बीज को शोधित करना है तो मान लीजिए कि एक एक किलोग्राम बीज को शोधित करना है तो हमें छः से लेकर के दस ग्राम की Trichoderma की मात्रा लेनी होगी। किसी बर्तन को बीज, बर्तन में बीज को रख लीजिए, उसको पानी से हल्का सा नम कर दीजिए। नम करने के बाद उसके ऊपर ये Trichoderma पाउडर का छिड़काव कर दीजिए। छिड़काव करने के बाद उसको हाथ से मिक्स कर दीजिए। मिक्स करके उसको छाँव में आधा घंटा एक घंटा सुखा लीजिए, धूप में नहीं सुखाना है। और उसको फिर इसके बाद बुआई करिए। तो जब आप खेत में बीज को बोएंगे या गमले में बोएंगे, ज़मीन में बोएंगे, तो ये Trichoderma बहुत तेज़ी से डेवलप करता है। ये नमी के साथ में डेवलप करता है। जब इसे नमी मिलेगा मिट्टी से तो ये डेवलप करके आपके बीज के चारों तरफ एक सुरक्षा कवच बना लेता है और वो उस सुरक्षा घेरे के अंतर्गत जो नुकसान पहुँचाने वाले फंगस हैं, अगर उनका अटैक होता है तो यह उनसे मित्र फंगस मजबूत पड़ते हैं और वो नुकसान पहुँचाने वाले फंगस को पौधों की जड़ों जड़ों के पास तक नहीं आने देते हैं, जड़ों की सुरक्षा करते हैं। इसलिए बीज शोधन में बहुत बढ़िया काम करता है। दूसरा काम, अगर आपने किसी पौधे की नर्सरी तैयार कर ली है और उसे दूसरे गमले में रिपार्ट करना है तो रिपार्ट से पहले एक लीटर पानी में पाँच से लेकर के दस ग्राम Trichoderma का घोल तैयार कर लीजिए। जितने भी आपके पौधे हैं उनकी जड़ों को उस Trichoderma के घोल में डुबो दीजिए और उसे एक घंटा तक डूबे रखिए, डुबाए रखिए। एक घंटे के बाद अपने पौधे को जहां आपको रिप्लांट करना है, रिपार्ट करना है या जहां कहीं ज़मीन में लगाना है तो वहां आप उसकी रोपाई कर सकते हैं। तो ये दूसरा काम हो गया। पहला काम बीज के शोधन में और दूसरा काम जो तैयार नर्सरी में तैयार पौधे हैं उनके जड़ के शोधन में। दोस्तों, तीसरा फ़ायदा, अगर तीसरा प्रयोग, अगर आपके किसी पौधे में चित्ती चित्ती हो गया है या फंगस का असर है तो या पर्ण संकुचन का दिक्कत है, जो पत्ते सिकुड़ने लगते हैं, तो उसमें आप Trichoderma का घोल एक लीटर पानी में पाँच से दस ग्राम Trichoderma डाल करके घोल तैयार करिए और स्प्रे की मदद से पौधे के ऊपर छिड़काव कर दीजिए। तो इससे आपका यह जो पत्तों पे फंगस का असर होता है, तने पे फंगस का असर होता है, ये समस्या से आपको छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, इसका अगला जो उपयोग है, ये पौधों के जड़ की सुरक्षा के लिए अगर हमने पहले से लगाते समय, रोपाई करते समय इनको शोधित नहीं किया इनकी जड़ को, तो आप बाद में भी कर सकते हैं। और जिस समय आप गुड़ाई करते हैं तो गुड़ाई के टाइम पे गमले के अंदर से इस तरह से खरपतवार निकाल लीजिए और खरपतवार निकालने के बाद ये देखिए Trichoderma, इस Trichoderma को आप थोड़ी सी मात्रा एक गमले के लिए देखिए हम डाल रहे हैं। ये इस तरह से ये सफ़ेद पाउडर होता है, ये इतनी मात्रा काफ़ी है। इस तरह से मिट्टी के ऊपर हम भुरकाव कर देंगे। छिड़काव करने के बाद इसका हम इस तरह से गुड़ाई करके और हम अपने गमले में की मिट्टी में मिक्स कर देंगे। ये पानी डालने के साथ में Trichoderma हमारे पौधे की जड़ तक पहुंच जाएगा और जड़ के चारों तरफ सुरक्षा का घेरा तैयार कर लेगा और हमारे इस पौधे में या किसी पौधे में जहां आप इस्तेमाल करेंगे, किसी भी पौधे में इस्तेमाल कर सकते हैं, वहां सुरक्षा कवच बन जाएगा और उसमें जड़ गलन है रूट राट या और भी जो जड़ से संबंधित बीमारियाँ होती हैं वो नहीं होंगी और जो भी मिट्टी भी शोधित हो जाएगी तो जो भी इसके फ़ायदे हैं हमें सारे मिलेंगे। दोस्तों, इसके प्रयोग का अगला तरीका है, ये तो बात रही पौधा अगर लग चुका है तो उसके लिए। अगला फ़ायदा उपयोग, जब हम तैयार करते हैं मिट्टी, अपने गमले के लिए मिट्टी तैयार करते हैं या कृषि के लिए खेत तैयार करते हैं तो हम उस समय भी इसका उपयोग कर सकते हैं। अगर हमने खेत की तैयारी कर लिया है या खेत की तैयारी कर रहे हैं बुआई करने के लिए तो उससे पहले 50 किलो लीजिए गोबर की खाद और 50 किलो गोबर की खाद में एक किलोग्राम Trichoderma को मिक्स कर दीजिए और उसका इस 50 किलो का एक एकड़ खेत में बराबर मात्रा में भुरकाव कर दीजिए। बात करें गमले की बागवानी के लिए तो जिस समय हम मिट्टी तैयार करते हैं, उस समय मिट्टी में एक किलो, एक गमले की मिट्टी में अगर 10 किलोग्राम मिट्टी तैयार कर रहे हैं तो उसमें पाँच ग्राम की मात्रा काफ़ी है। चार पाँच ग्राम की मात्रा डाल देंगे, वो आपके एक गमले के लिए पर्याप्त हो जाएगा। दोस्तों, Trichoderma को प्रयोग करते समय हमें कौन-कौन सी सावधानियाँ रखना है। पहली सावधानी आप यह रखिए कि इसको आप किसी प्रमाणिक दुकान से ही या सरकारी किसी विज्ञान केंद्र से खरीदिए, ये पहली सावधानी। दूसरी सावधानी ये है कि इसका मैन्युफैक्चर का डेट देख लीजिए, या एक साल तक ही काम में आता है। इसकी अवधि एक साल की होती है। एक साल के बाद इसमें जो भी जीवाणु होते हैं वो धीरे-धीरे समाप्त होते रहते हैं, उनकी संख्या कम हो जाती है। तो एक साल से पुराना Trichoderma इस्तेमाल न करें। अगर आप खरीद के एक किलो का पैकेट लाते हैं तो उसे एक साल के अंदर में ही इस्तेमाल कर लें। दोस्तों, इसके साथ में किसी प्रकार के केमिकल फंगिसा-, फंगिसाइड या केमिकल इंसेक्टिसाइड या किसी भी केमिकल खाद का प्रयोग न करें, उसका गलत असर पड़ता है। इस Trichoderma का छिड़काव सुबह या इसका प्रयोग या तो सुबह में करिए या शाम को करिए, ज़्यादा बेटर होगा। और दोस्तों, ये Trichoderma का इस्तेमाल करने के बाद जहाँ कहीं प्रयोग करते हैं वहाँ पर आपको नमी मेंटेन करके रखना है, क्योंकि Trichoderma के जीवाणु नमी में ही डेवलप करते हैं, ग्रोथ करते हैं। और अगर नमी आप नहीं रखेंगे तो आपके फ़ायदों, पौधों को उचित फ़ायदा नहीं मिल पाएगा। दोस्तों, हमने Trichoderma के विषय में आपको काफ़ी जानकारी दिया। Trichoderma क्या है, इसके क्या फ़ायदे हैं, इसका किस तरह से उपयोग करें। दोस्तों, इसका एक पोर्शन छूट गया, वीडियो लंबा हो रहा है इसलिए मैं उस बात को नहीं बता रहा हूँ, उसको अगले वीडियो में कवर करूँगा। दोस्तों, इसको किस तरह से डेवलप कर, करते हैं, ये गुणात्मक रूप में बढ़ता है। आप इसकी मात्रा को, इसके जीवाणुओं को काफ़ी विकसित कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं और एक बार ही खरीद करके और उसको कई बार इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। आगे फिर किसी वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए। अपना अगर आपका कोई कमेंट है तो आप ज़रूर दीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।